हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, स्टॉक लाया हूँ जो आज आपको अच्छी मोमेंटम करके दे सकता और ये वीडियो कंटिन्यू रहती है। कल शाम को ही मिलना चाहिए था, अभी मिल रहा, बट ये शाम को ही मिल जाएगा, जिससे आप पूरी प्रिपरेशन कर पाएंगे कि नेक्स्ट डे पे कौन से स्टॉक पे ट्रेड करके अच्छा मुनाफा किया जा सकता है। आप स्क्रीन पे स्टॉक जो देख रहे हैं वो कल जब मार्केट गिर रहा था तब ये स्टॉक चल रहा था। आप देखे होंगे कि सेकेंड हाफ में मार्केट में अच्छी करेक्शन देखने को मिली, वही सेकेंड हाफ में ये स्टॉक दौड़ रहा था और दो बज के तीस मिनट पे ये स्टॉक अपना हाई लगा रहा था और मार्केट नीचे जा रहा था। स्टॉक कौन सा है सारी चीज़ें बताऊंगा, वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहें, स्टॉक का नाम देख के ना भागिएगा। क्या टेक्निकल सेटअप रहेगी ये आपको इस वीडियो पे मिलेगा। स्टॉक का नाम आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, डिक्सन टेक्नोलॉजी, और ये स्टॉक काफ़ी क्वालिटी शेयर है। अगर आप इसे इसकी क्वालिटी देखना चाहते हैं तो स्क्रीनर डॉट इन पे आके आप यहाँ पे इस इसका पूरा फंडामेंटल देख सकते हैं। बारह हज़ार करोड़ की एक बहुत अच्छी कंपनी है और ये कंपनी होम ग्रोन डिज़ाइन में काफ़ी ज़्यादा इंगेज्ड है और बहुत सारे consumer durable lighting, mobile phones, smartphones market in India. Their diversified product portfolio includes consumer electronics like LED, TVs और बहुत सारे वॉशिंग मशीन्स, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है और प्रमोटर्स की होल्डिंग आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। डिविडेंड पेयर स्टॉक है, डेट फ्री है, काफ़ी अच्छा कंपनी है। स्टॉक पे क्या हुआ तो स्टॉक पे एक रेंज का ब्रेकआउट हुआ, जिसके वजह से मैं आपको यहाँ पे इस स्टॉक को बता रहा हूँ। अगर मैं इसे अभी अभी मैं जाके आपको दिखाऊंगा कि कैसे यहाँ पे क्या हुआ। एक आप मान सकते हैं एक चैनल का ब्रेकआउट और एक ट्रेंड लाइन का ऊपर की तरफ ब्रेकआउट, दोनों ही आप कह सकते हैं, और ये स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। तो इसमें एक अच्छी मोमेंटम होने के पूरे चांसेस हैं। किस हिसाब से हम लोग इसे ट्रेड करेंगे वो हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। आ, आ, आगे हम लोग सारी चीज़ें देखने से पहले एक चीज़ ज़रूर देखेंगे कि ये हमारा प्रीमियम ग्रुप है जो हमारे मेंबर्स के लिए इंटरडे पे पूरा फुल सपोर्ट रहता है। बहुत सारे स्टॉक्स के अपडेट करता हूँ मार्केट आवर पे और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं सभी लोगों को। ये देख लीजिए, ये इम्प्रेशन है, आप खुद ही देखिए, इसमें मैंने खुद टाइप नहीं किया। ये ग्रुप है चैट करने का, H D F C bank, बहुत सारे स्टॉक्स ने ज़बरदस्त प्रॉफिट निकाल के दिया। गाइडलाइंस यही होगी और यहाँ पे जो डिस्क्लेमर होगा वो पूरा एजुकेशनल पर्पस पे ही ये ग्रुप क्रिएट किया गया। यहाँ पे जो भी ट्रेड लेते हैं वो समझते हैं, सीखते हैं चार्ट को। यहाँ पे मैं जो भी स्क्रीनशॉट करता हूँ उसके बाद ट्रेड लिया जाता है। और ये है हमारा टेलीग्राम चैनल जिस पे मैं अपडेट करता हूँ। देखिए स्टॉक पे क्या मोमेंटम हुई है। H D F C bank को एक अप्रैल को हमने चौदह सौ पचासी पे अपडेट किया था, फोर्टीन एट्टी फाइव पे। स्टॉक सत्रह सौ रुपये का हाई बना था और ये हाई थी इस वजह से क्योंकि इस पे न्यूज़ थी। न्यूज़ हमें भी पता नहीं था, इसमें टेक्निकल सेटअप की वजह से स्टॉक को रखा था। बजाज फाइनेंस तीस मार्च को रखा था सेवेंटी वन हंड्रेड पे। डेट देखिए और डेट के बाद में स्टॉक की मोमेंटम देखिए कितने टाइम फ्रेम पे दिया था, नौ बज के बीस मिनट पे, ये भी ज़रूर देखिएगा। भारती एयरटेल उनतीस मार्च को सात सौ पैंतीस पे दिया, नौ बज के चौबीस मिनट पे। और उसी दिन ये सारे पोजिशनल स्टॉक्स हैं। गुजरात एल्कलीज का मोमेंटम देखिएगा अट्ठाईस मार्च को बताया था और टाटा एलेक्सी को अट्ठाईस मार्च पे बताया था नौ बज के पैंतालीस मिनट पे। तो ये सारे अपडेट्स आप पा सकते हैं सिर्फ फाइव नाइन्टी नाइन के प्लान के साथ में। देखिए स्क्रीन पे जो नज़र आ रही है वो यही इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट आज डाउन साइड खुलने वाला, because S G X Nifty डेढ़ सौ पॉइंट डाउन है। और ये मैं अभी लाइव आपको दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पे चार्ट पे भी देख पाएंगे कि स्टॉक यहाँ पे क्या मोमेंटम हो रही है। मैं एक मिनट का चार्ट स्ट्रक्चर लगाता हूँ, आपको लाइव दिखेगा। और ये और भी डाउन साइड जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं आज निफ्टी के। ये देख लीजिए डिक्सन टेक्नोलॉजी का एक मिनट का चार्ट, इसे मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज करूँगा। और ये देखिए कल के ट्रेडिंग सेशन पे एक फ्लैग जैसा पैटर्न बना के ये स्टॉक ट्रेड कर रहा। आज ये स्टॉक इसी जोन पे खुलेगा और आपको एक बड़ी मोमेंटम करके दे सकता है। मैं सबसे पहले डेली कैंडलस्टिक चार्ट पे जाऊंगा जिससे आपको समझ में आएगा कि क्या ब्रेकआउट हुई है और क्या नहीं हुआ है। तो सिंपली एक अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जाए, जो कि मैं आपको मोबाइल से ही करके बता रहा हूँ, और ये आप खुद भी कर सकते हैं जहाँ पे इस एप्लीकेशन के थ्रू आप आप मोबाइल से भी इस चीज़ को कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि इस स्टॉक पे एक बड़ी मोमेंटम आई है और ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आपको नज़र आ रहा। अभी आप कहेंगे कि कल ही क्यों नहीं कहा, because देखिए ये डेली कैंडलस्टिक है तो एक कैंडल को ख़त्म होने में पूरा एक दिन लगता है और एक दिन के बाद में ही ये ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है या नहीं हो रहा है ये पता चलेगा। तो यहाँ देखिए ट्रेंड लाइन का डेली कैंडलस्टिक चार्ट पे ब्रेकआउट है, तो आज के कैंडल की क्लोजिंग के बाद ही ये समझ में आएगा। क्लोजिंग हुई है forty six hundred thirty eight पे और आ, कल का जो हाई था इस स्टॉक का आ, कल की जो हाइस थी ये आपको कैंडल पे नज़र आएगा और कैंडल पे आपको ये नज़र आ रहा है कि स्क्रीन पे आपको ऊपर पे नज़र आ रहा कि कल का जो हाई था इस स्टॉक का 4690 का, तो 4690 का हाई आज ये स्टॉक क्रॉस करेगा तो ये बहुत ज़्यादा बुलिश होगा। बट हम लोग ट्रेड इनिशिएट कहाँ पे करेंगे, इसके लिए हम लोग को छोटे टाइम फ्रेम पे जाना होगा और छोटे टाइम फ्रेम पे जाने के बाद में इसमें हम लोगों को समझना होगा कि क्या इस स्टॉक पे आज हो सकता है। तो देखिए टिपिकल एक फ्लैग पैटर्न जैसा आपको नज़र आ रहा होगा और ये ब्रेकआउट होते ही इस स्टॉक पे मोमेंटम आएगी। अगर ये स्टॉक फ्लैट खुलता है इसी जोन पे 4630, 4640 और ये स्टॉक ऊपर की तरफ पहुंचता है, कौन से लेवल पे ये पहुंचता है, अगर इस जोन को तोड़ के ये दो कैंडल के ऊपर 4650 और 4660 65 पे पहुंचता है तो हम लोग ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। नीचे की तरफ जो स्टॉप लॉस बनेगा वो 4600 का बनेगा और ये पहला टारगेट 4690 का होगा और इसके ऊपर क्लोज करते ये स्टॉक बहुत बड़ी मोमेंटम करेगा, 100 से 150 पॉइंट की मोमेंटम करने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ऐसा हो सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा, इसकी कोई गारंटी नहीं कि ऐसा ही होगा। अगर मार्केट नीचे खुलता और ये स्टॉक नीचे खुलता, हम लोग थोड़ा सा अवॉइड करेंगे इस स्टॉक को। जब तक ये स्टॉक 4650, 4660 के ऊपर नहीं चला जाता तब तक हम लोग इस पर बाई कॉल या ट्रेड कोई इनिशिएट नहीं करेंगे। चुपचाप से बैठ के देखेंगे और जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको तो स्टॉक मिलेगा इंटरडे पे, कोई ज़रूरी नहीं कि डेक्सॉन टेक्नोलॉजी के साथ ही उनको जाना होगा। तो ये ओवरऑल ऑब्जर्वेशन है इस स्टॉक के बारे में जिस पे मैं खुद भी वर्क करूँगा अगर ऐसा होता है तो, और इसी बेसिस पे हमने आपके साथ में शेयर किया। आप क्या करेंगे ये आपको डिसाइड करना है, आपको सीखना है, समझना है और अगर आपको लगे तो ट्रेड करना, अदरवाइज़ स्किप करना। ये हमारी एनालिसिस है, जो मुझे लग रहा वो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। ट्रेड करने से पहले एक बार ज़रूर अपनी खुद की एनालिसिस कीजिएगा, तभी ट्रेड कीजिएगा। जो हमने कहा इस हिसाब से अगर होता तो इस स्टॉक में मोमेंटम हो सकती है। पिछले कई दिनों से हम जो स्टॉक बता रहे हैं उसमें बड़ी मोमेंटम आ रही है और ये आप खुद से भी देख पा रहे होंगे। तो ये थी डिक्सन टेक्नोलॉजी पे एक अपडेट। आज देखिए, वॉच कीजिए, अगर पसंद आता तो आप हमारे मेंबरशिप के साथ में भी जुड़ सकते हैं और सिर्फ एक महीने के लिए जुड़िए। मैं इतना तो ज़रूर कहूँगा कि आप हमें छोड़ के नहीं जाएंगे, इस चीज़ का मैं पूरी तरीके से ख्याल रखता हूँ अपने मेंबर्स का। तो ज़रूर देखिए एक बार, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जुड़ना चाहते जुड़ सकते, स्किप कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.